रावण जब सीता जी का हरण करके लंका ले गया, तब माता सीता अशोक वाटिका में वट वृक्ष के नीचे बैठकर केवल प्रभु श्री राम का स्मरण और चिंतन करती रहती थी। रावण जब भी आ, सीता जी के समक्ष आने की कोशिश करता था या फिर उनसे संवाद करने की कोशिश करता था तो उस वक्त सीता जी एक घास के तिनके को घूर के देखने लगती थी। तो सीता जी का ऐसा करने के पीछे एक रहस्य छुपा हुआ था और वह रहस्य यह है कि जब माता सीता का विवाह श्री राम से हुआ तब उनका बड़े आदर के साथ गृह प्रवेश किया गया था। नई बहू जब ससुराल आती है तो उनके हाथ से कुछ मीठा पकवान बना, बनवाने की परंपरा होती है। तो ऐसे ही कुछ सीता जी के साथ भी हुआ। सीता जी ने उस दिन अपने हाथों से खीर बनाई और राजा दशरथ और बहुत सारे ऋषि मुनियों को खाना परोसा। और उन्होंने जब राजा दशरथ को खाना परोसा, उसमें उन्होंने खीर भी दिया। और उन्होंने देखा कि उस खीर में एक घास का तिनका आकर गिर गया था। अब उस घास के तिनकों को वहाँ से हटाना था तो माता सीता उसे वहाँ पर हाथ से नहीं निकाल सकती थी क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऋषि मुनि और बहुत लोग वहाँ पे बैठे हुए थे, बहुत भीड़ थी, तो वो वहाँ पे उसे अपने हाथों से नहीं निकाल सकती थी। तो फिर वो उस समय क्या करती हैं कि वो जो घास का तिनका खीर में पड़ा था वो उसे घूर करके देखती हैं और वह घास का तिनका उस समय जल करके एकदम छोटा एक बिंदु का रूप ले लेता है। तो वो ऐसा चमत्कार करती हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि ये घटना किसी ने भी नहीं देखा, लेकिन राजा दशरथ सब कुछ देख रहे थे। अब खाना खा लेने के पश्चात जब राजा दशरथ अपने कक्ष में जाते हैं तो वो सीता जी को बुलवाते हैं और सीता जी को कहते हैं कि मैंने तुम्हारा चमत्कार देख लिया है और वह कहते हैं कि आप साक्षात जगत जननी का दूसरा रूप है, लेकिन आप मेरी एक बात याद रखना कि जिस तरीके से आपने आज इस तिनके को घूर के देखा है वैसे कभी भी तुम अपने शत्रु को घूर करके मत देखना। इसीलिए सीता जी के सामने जब भी रावण आता था तो वह उस घास के तिनके को उठाकर देखने लगती थी।